गुड मॉर्निंग दोस्तों। साथियों, CG vyapam द्वारा आयोजित Pre DElEd प्रवेश परीक्षा 2024 का रिजल्ट कल शाम अर्थात 31 अगस्त को जारी कर दिया गया है। अब जो है रिजल्ट जारी होने के बाद काउंसलिंग होगी, तो प्रथम अलॉटमेंट जब काउंसलिंग होगी, प्रथम सूची में कितने नंबर तक के साथियों का नाम आ जाएगा, ये सवाल बहुत सारे साथियों का है कि सर मेरा सिलेक्शन डीएड में होगा कि नहीं, डीएलएड पढ़ाई के लिए मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं, विस्तार से बात करेंगे इस वीडियो में, चर्चा होगी कितना रैंक तक कट ऑफ जाएगा, प्रथम सूची की मैं बात कर रहा हूं, कितने रैंक तक हो जाएगा, सीजी में टोटल कितने सीट हैं, सरकारी कॉलेज कितना है, विस्तार से ए टू डेट जानकारी मैं दूंगा इस वीडियो में। साथ ही नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। देखिए मित्रों, सर्वप्रथम मैं बात करूं टोटल नंबर ऑफ सीट की। राज्य में जो डीएलएड है, इक्यानवे कॉलेजों में डीएलएड की डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन की पढ़ाई 91 कॉलेज में होती है, जहां पर टोटल जो सीट है 6725 सीटें हैं जिनके लिए प्रवेश इस वर्ष दिया जाएगा। यदि मैं इन 6725 सीटों के आंकड़ों की बात करूं तो 6725 सीट है। आरक्षण के हिसाब से सामान्य वर्ग को 2824 सीट मिलेगा, ओबीसी को 942 मिलेगा, एससी को 807 और एसटी को इक्कीस सौ बावन सीट मिलेगा। यदि प्रथम सूची में कितने नंबर तक आए मैं उसकी बात करूं, इसके पहले मैं गवर्नमेंट कॉलेज की जानकारी आपको दे देता हूं। गवर्नमेंट कॉलेजों में डाइट रायपुर में 100 सीट है, डाइट बेमेतरा 100 सीट, डाइट खैरागढ़ 100 सीट, बीटीआई राजनांदगांव 100 सीट, डाइट कबीरधाम 100 सीट, बीटीआई बिलासपुर 50 सीट, डाइट पेंड्रा में 100 सीट, इसके अलावा डाइट जांजगीर में 100 सीट, डाइट कोरबा 100 सीट, डाइट रायगढ़ धर्मजयगढ़ में है 100 सीट, डाइट कोरिया में 100 सीट, डाइट जशपुर में 100 सीट, डाइट अंबिकापुर में 100 सीट, इसके अलावा डाइट महासमुंद में 100 सीट, डाइट नगरी जो कि धमतरी में है तो यहाँ पर भी 100 सीट, डाइट कांकेर में 100 सीट, डाइट बस्तर और डाइट दंतेवाड़ा में भी 100 सीट। टोटल जो सरकारी कॉलेज 1750 है सीट जो है, अर्थात 18 सरकारी कॉलेजों में 1750 सीटें उपलब्ध है, ये गवर्नमेंट सीट है। और प्रत्येक जिला में देखिए उसी जिले के निवासी को प्राथमिकता मिलती है जो गवर्नमेंट डाइट है उसमें, ठीक है। इसके अलावा जो प्राइवेट सीट की बात करूं तो 4975 सीट जो कि प्राइवेट है, अर्थात प्राइवेट के माध्यम से प्राइवेट कॉलेज में 4975 सीट है जहां एडमिशन होता है। टोटल 6725 सीटों पर प्रवेश इस वर्ष दिया जाएगा। अब मैं बात करूं कितने नंबर तक प्रथम सूची में नाम आ जाएगा, तो देखिए जनरल जो कैटेगरी है जिसे यूआर बोलते हैं, अनारक्षित बोला जाता है, जनरल नहीं बोलते हैं, ठीक है। अनारक्षित कैटेगरी में 60 नंबर तक के साथियों का नाम आ जाएगा। जी हाँ, जिन साथियों का 60 नंबर तक अंक आ रहा है उनका नाम अनारक्षित कैटेगरी में आ जाएगा, अर्थात 2800 तक के जिनका रैंक है, 2800 तक के रैंक वाले साथियों का, 2800 तक के रैंक वाले साथियों का नाम यूआर कैटेगरी में आ जाएगा। उसके बाद ओबीसी की मैं बात करूं तो केवल दो ही नंबर नीचे ओबीसी में जा रहा है। जी हाँ, केवल दो ही नंबर ओबीसी में नीचे की तरफ जा रहा है। साथियों, कहने का तात्पर्य है कि 60 से अंठावन नंबर में केवल दो ही नंबर नीचे गिरेगा। इसमें 3750 तक, अर्थात सैंतीस सौ, तीन हजार सात सौ तक के रैंक वाले साथियों का नाम ओबीसी वर्ग में आ जाएगा। एससी कैटेगरी की बात करूं मैं यहां पर, एससी कैटेगरी में पांच, देखिए यहां पर आठ नंबर तक नीचे गिर सकता है ओबीसी के बाद, मतलब अंठावन ओबीसी था तो इसमें 50 नंबर तक के साथियों का नाम, अर्थात 60 से 50 तक 10 नंबर तक का जाएगा। 50 नंबर तक जिन एससी वाले साथियों का नाम है उनका आराम से प्रथम सूची में नाम आ सकता है। अर्थात रैंक की बात करूं तो 14,880, 15,000 मोटी मोटा मान के चलिए 14,800 तक के रैंक वाले साथियों का नाम आपके एससी कैटेगरी में प्रथम सूची में आ जाएगा। इसमें एसटी कैटेगरी में बात करूं, एसटी कैटेगरी में एक ही नंबर नीचे गिरने की संभावना है, क्योंकि इस बार एसटी कैटेगरी वाले साथियों की संख्या ज्यादा है। तो उनचास नंबर तक, अर्थात एक ही नंबर जो है एससी के बाद गिर रहा है, अर्थात उनचास नंबर तक के साथियों का नाम जो है एसटी कैटेगरी में आ सकता है प्रथम सूची में, अर्थात लगभग 19,000 तक के रैंक वाले साथियों का नाम जो है एसटी सूची में आएगा। तो मान के चलिए जनरल वाले हैं 60 तक का नाम जनरल में पॉसिबल है, अंठावन तक है तो आपका ओबीसी में आ जाएगा, एससी कैटेगरी में है तो आप 50 नंबर तक, और एसटी कैटेगरी है तो आपका उनचास नंबर तक में आपका जो नाम है वो आ जाएगा। <clears throat> अब यहां पर शुल्क की बात आती है, कितना फीस लगता है उसकी भी मैं जानकारी दे देता हूं। देखिए, यदि आप डाइट डाइट में करेंगे, गवर्नमेंट में यदि आपका नाम आता है, किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में डाइट में यदि आपका नाम आता है तो प्रथम वर्ष में आपको साढ़े तीन हजार रुपए का फीस लगता है। प्रथम वर्ष में साढ़े तीन हजार और द्वितीय वर्ष में तीन हजार रुपए, और साढ़े तीन हजार एक साल का फीस लग भी रहा है तो आपका चार पांच हजार रुपए स्कॉलरशिप के रूप में रिटर्न हो जाती है। गवर्नमेंट में बिल्कुल आप नहीं के बराबर, मतलब जीरो रुपए फीस आप मान सकते हो। बात करूं मैं पीवीटी की, प्राइवेट कॉलेज में कितना फीस आ सकता है, कितना फीस, तो एक साल में अब अगर आप रेगुलर करते हैं, एक साल में आपको जो है लगभग पच्चीस हजार तक आप मोटी मोटा मान के चलिए, एक साल में आपको पच्चीस हजार रुपए तक शुल्क जो है लग सकता है और दो वर्ष का शुल्क जो है पचास हजार रुपए, ठीक है। तो एक साल में पच्चीस हजार रुपए का शुल्क किसी भी प्राइवेट कॉलेज में यदि आप रेगुलर की पढ़ाई करना चाहते हैं तो लग सकता है। और याद रखें, जो डीएलएड पाठ्यक्रम है प्राइवेट नहीं होता भाई, वो रेगुलर ही होता है। तो जिन साथियों को भी शासकीय या प्राइवेट में डीएलएड की पढ़ाई करना है, काउंसलिंग की तिथि भी जल्द जारी होगी। हमारे साथ जुड़े रहेंगे, CG JOB EDUCATION से जुड़े रहेंगे। जैसे ही काउंसलिंग से जुड़ी हुई अपडेट प्राप्त होती है या फिर इनसे जुड़ी हुई अर्थात बीएड और डीएलएड से जुड़ी हुई एडमिशन से जुड़ी हुई जो भी अपडेट प्राप्त होगी हम आप तक साझा करेंगे। साथियों, चैनल से इसलिए भी जुड़े क्योंकि सीजी टेट सी टेट की तैयारी तो हम करवाते ही हैं, साथ ही साथ सीजी शिक्षक भर्ती की क्लास भी हम आप सभी के लिए प्रोवाइड करवाते हैं। तो चैनल से आप जुड़े रहेंगे ताकि आपकी पूरी तैयारी हो सके। जय हिंद।